हेलो प्रेंट्स आज मैं आपके साथ सेल कर रही बहुत ही टेस्टी स्वादिश मिठाई की रेसेपी यह बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और यह महिनों तक बिल्कुल खराब नहीं होती है महिनों तक आप इसको इसको इस्टोर करके रख सकते हो तो आपको मैं एक सोप्ट है तो चलिए देख लेते हैं इस मिठाई को हमने कैसे बनाए बहुत ही आसान तरीका तो प्राइस लाजते वीडियो बना रही है तो यह देखिए एक कटोरी हमने बैसन लिया है सबसे पहले हम बैसन लेंगे इसको हम कडाही में डाल देंगे इसी कटोरी का हम मेजर्मेंट रखेंगे एक कटोरी हमने बैसन डाल दिया है तो इसी कटोरी का एक कटोरी हम मेदा डाल देंगे इसमें हम मावा किसी का योज नहीं करेंगे लेकिन आप इस वीडियो को देख लिया तो आपके मिठाई बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी और अभी हम क्या करेंगे इसको मेदा और बैसन को अच्छे सी रोस्ट कर लेंगे दो मिन्ट हमें इसको रोस्ट करते हुए लगेंगे तो लगाता चलाती हुए गेज को एकदर मीडियम लो फ्लेम करके आपको लेना तो यह देखिए, दो मिंट रो गए हैं, इस का ज़ादा कलर चाया नहीं किया है, अभी हम क्या करेंगे, इसमें हम घी डालेंगे, तो दो चूक्झे करेंब preconcelling घी घेंगे, इससे कम भी आप ले सकते हो, लेकिन ने यहां दो चूक्झे ज़ाओं घी घाओा है, लेकिन गी कम भी कर सकते तब भी मिठाई बन जाएगी लेकन इतना अच्छा टेस्ट नहीं हाएगा तो लेकन दो चोटे चमस हमने घी के डाल दिया है और इसको लगातार चलाते हुए अच्छे सी मेक्स कर लेना हमें तो फ्रेस को जंजट निया है यहां मैंने इसको फास्ट मोड कर कर दिया है तो आपको अच्छे सी दिखा पाऊं तो यह देखिए 10 मिंट हो गया है और यह बैसल और मैदा घी को रिलीज कर दिया है और एकदम फिर से गिला हो गया है अभी हम क्या करेंगी यह मैंने दूद में थोड़ा केसर भिगो दिया था गरम दूद में और यह इसमे अगर आपके पास कैसर आप डाल सकते हो नि तो इसकीप कर सकते हैं जुरूरी नहीं कि कैसर डाले तो आप भी डाले लेकिन यह मेरे पास बढ़ा था मैं इसमें डाल दिया है इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह दूद वाला स्टेप अगर डालना साथ है तो आप डाल सकते हो नि तो सिद्धा आप इसको पांच मिन्ट अच्छे से पका लिया है यह हमारा पैशन और मेदा का मिसमरा बनके लेडी हो गाए तो यह देखिए को अलग बर्तनने निकाल लेंगे साइडे कर लेंगे जार लेंगे posição मिक्षी बिशाने का दालती हлись और दो बृष्चा के लिए jetzt मैं ड sphere साटे ट defensive गें तो यौल लोगस। नाखी और दोमागा नितों साइथ बिशा से निहें excited इसी के लिए मैं पीछ रहे हुँ लाएशी चीनी के साथ अच्छे पीछ जाएगी तो इसमें पाण चीनी के साथ अक्राइड पीछ पराएगे acontece लगातार चलाते हूँए पकार लेंगे कि कि wasn't change करती हूं इसे अच्छे से नहीं हो पा रहा तो बड़े थृट्वाला मैंने चब तोला लिया है। इस से अच्छे से मैक्स करств Tag को इसे लगाता तरा को चलाते हुए इसको थोड़ा मिक्स कर देना है जिसे इसमें कोई गांठे कर दो शोट देते हैं कि बीच में देखिए एक तार बन रहा है इसी तरह का एक तार रहा अगर आपको पिर जेश को गर करके यह आप चासनी बना सकते हैं लेकिन एक तार की आपको चासनी बनानी है और अभी यह गेस को मैंने बंद कर दिया है में ओन ही करना है क्योंकि हमने एक तार की चासनी बना ली है और यह जो मेदा बैसन का मिश्रंग है इसमें हम डाल देंगे उसको अच्छे से चला देंगे अ ताकि वीडियो लं मूं बने और अच्छे सी हमें पूरा दिखा रहे हूं faist mode करके नितम मैं cut भी कर सकती थी लेकर मैहने cut नहीं किया fast mode कर दिया ताकि वीडियो 40 बने और आप अच्छे से देख पाओ तो से लो जोगे कर दिया हैं और को थंडा होने जैसे हाथ हम लगा सकते हैं तो यह देखिए अच्छे सी यह पूरा डो जैसा बन गया है जैसे और अभी हम इसको जैसे चास्म ठंडी होती है वो जैसा अपने आप बन जाएगी अभी ट्रे में थोड़ा सा घी से ग्रीश कर लिया है इसी इसी ट्रे में हम इसको निकालेंगे अगर आपके पास बर्फियो वाली ट्रे है तो आप ट्रे में निकाले नहीं तो कोई थाली प्लेट में भी आप इसको सेट कर सकते हो तो अभी इसको अच्छे सेट कर देगे बहुत ही अच्छे शी सेट हो जाते है बहुत ही ज्यादा सोप्त इस्पंची टाइब का हमारा डो बनके रेडी हुआ तो फ्रेश एक बार आप जुरूर बना के ट्राइ कीजिएगा आपको यकीन भी नहीं होगा कि अपने आथों से आपने बनाई है चासनी के जो हम मिठाई बनाते हैं वो लंबे समय तक चलती है इसमें कोई जहचर नहीं होता और बहुत ही अच्छे से बनती है और यह देखें शिल्वर वरक मैंने यहां लगा दिया है गार्निश के लिए अगर आपके पास यह है तो आप लगा सकते हो जिससे क्या होगा एकदम मार्केट जैसी दिखने में लगेगी अगर आपके पास यह नहीं है तो आप स्किप कर सकते थोड़ा समय यहां बनती है और यह दाल दूगी और इसको अच्छे से सब्सक्राइब कर देंगे पिस्ते को दबा देंगे ताकि यह वर्फी जमने के बाद निचे ना गिरे और इसको सिल्वर वरक को भी अच्छे से पहला देंगे थोड़ा थोड़ा करके चारोत रुपैसे थोड़ा हम भीना के जला के मिठाई बना तो लेते हैं लेकिन वह ज्यादा समय तक नहीं चलती आप इस मिठावे को एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हो तो इसको देखे मैंने 15 मिंट चोड़ा है ज्यादा नहीं चोड़ा है और यह अच्छे से से शैट हो गया 15 मिंट बाद में हम इसको कट करते हैं तो देखें मापको कट करके दिखाती बहुत अच्छे से हमारी बर्फी सेट हुई है तो फरस आप एक बार जुरूर बना के ट्राइ कीजिएगा मुझे पहले मुझे भी नहीं आती थी मिठाई बनाना चासनी की लेकर मैंने शुरू में एक दो बार बना मत्रा बार अगर आप मिठाई बना हो गए तो यह केर मानिवान खी जाइब यह धाधा जखें बन जाएगी और आप आप ने वीडियो अच्छे से देख लिया तरके अपके एक और वार में षीम जैदा अच्छे बन जाए को बिल्कुल skip ना करें और step by step इसको बिठाई को देखिए आप घर पे जुरूर ना कि ट्राइ कीजिएगा कोई भी फेस्टिवल पर आप इसको बना सकते हो मेहमान आगे तब भी आप इसको बना सकते हो बहुत ज़्यादा मस्त लगती है इस्टोर करके भी आप रख सकते हो देखिए इसका टेक्सर आप पास से दिखाती हो और यह भी बिठाई बिल्कुल भी खराब नहीं होगी जब भी आप खाना खाओ या मिठा खाने का मन करो तो महिने तक इसको बना के रख सकते हो इसको बिना फ्रीज के एक महिने तक चल जाएगी मैं आपको गारांटी के सा बहुत ही मज़ेदारी है हमारी मिठाई बनी है अब अलग ट्रे में हम फोटो के लिए इसको निकाल लेते हैं और आपको मेके करके दिखा भी रहूं कितनी अच्छे सी मिठाई बनी है बर्फी बनी है एकदम मावा जैसा इसका टेस्ट आया है तो एक बार जुरूर बना के ट्राइ कीजिएगा इस रक्षा बंदन पर गनेच चतूर्थी पर कोई भी फेस्टिवल पर आप बना सकते हो बहुत ही ज्यादा अच्छी लगती है एक कब बैसन से अमने धेर सारी मिठाई बना ली है पूरे घर इसको पेट भर भर के खा सकता है एक बैसन एक कब बैसन मे तो यह देखे फिर से मतोड की दिखा रही हुए देखे फिर बहुत ही ज्यादा मज़ेदार बनी है तो एक बार आप जुरूर बना के ट्राइ कीजिएगा बहुत ज्यादा आपको टेस्टी लगेगी तो फिर अगर यह मिठाई की रेसेपि आपको थोड़ी पी अच्छी लगी हो तो प्लीज में चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेर जुरूर कर देना और लाश्टे वीडियो देखने के लिए देखने के लिए आपको बहुत धन्यवाद थैंक्यू फिर मिलते हूं एक नई रेसेपि के साथ तब तक के लिए बाए बाए टेक केर